सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। जिन महिलाओं की कमर में हमेशा ही दर्द रहता है, तकलीफ रहती है, या जिन्हें स्लिप डिस्क की समस्या है या फिर साइटिका का इशू है, तो आप सोमवार की अष्टमी के दिन इस उपाय को अवश्य ही कीजिए। इस उपाय में आपको क्या करना है, इकतीस सफ़ेद पुष्प लेने हैं। यदि सफ़ेद आंकड़े के पुष्प हो आपके पास में तो आप वो ले सकते हैं, या और कोई पुष्प हो आपके पास में सफ़ेद कलर का तो आप वो ले सकते हैं। कुल इकतीस पुष्प लेने हैं। साथ में बेलपत्री के वृक्ष की जड़, जो बेलपत्री का वृक्ष हो उसके नीचे थोड़ा सा खड्डा खोदना और उसमें जो जड़ दिखे उसको निकाल लेना। उसको निकालने के बाद में उसके ऊपर के हिस्से को हटा देना, अंदर का जो सफ़ेद वाला भाग हो जड़ का केवल उसे ही अपने पास में रखना। अब आपको क्या करना है, सोमवार की अष्टमी के दिन सुबह शिव मंदिर जाना है। शिव मंदिर जाने के बाद में ये जो इकतीस सफ़ेद पुष्प हैं, या तो आप इनको एक साथ समर्पित कर दीजिए या फिर एक एक करके समर्पित कीजिए। जब एक साथ समर्पित करोगे तब भी आपको कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेना है, और एक एक करके समर्पित करोगे तो भी आपको कुंदकेश्वर महादेव का ही नाम लेना है। एक एक करके समर्पित करोगे तो इकतीस बार कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेना पड़ेगा। इकतीस एक साथ समर्पित करोगे तो केवल एक बार ही कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेना पड़ेगा। उसके बाद आपके पास जो जड़ है उस जड़ को समर्पित कीजिए शिवलिंग पे कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर। थोड़ी देर शिव मंदिर में बैठिए, उसके बाद में उस जड़ को उठा कर ले आइए। घर लाकर उस जड़ को पीस लीजिए। अब अगले दिन सुबह उठकर बिना कुछ खाए जो जड़ आपने पीस कर रख रखी उसको आपको तीन बार पीना है। अगर वो जड़ लिक्विड फॉर्म में, तरल में है तो उसको तीन बार पीना है, और अगर सूखी हुई है, ड्राई है तो आपको तीन बार उसकी फांकी लगानी है। एक बार लो, जब आप उस जड़ को पियो तो नाम लेना है कुंदकेश्वर महादेव। फिर दूसरी बार जब आप वापस से उस जड़ को पियो उसी समय पीना है। तीन बार एक ही समय पे पीना है आपको। सुबह उठते से ही पहले एक बार पियो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेके, दूसरी बार पियो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेके, तीसरी बार पियो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर। एक ही दिन में यदि बच जाए तीन बार पीने के बाद भी तो आप अगले दिन भी इसको पी सकते हो। यदि इस उपाय को करने के बाद में आपका वो दुख तकलीफ दूर ना हो तो अगले सोमवार को, यानी कि जो सोमवार की अष्टमी के बाद वाला सोमवार है, उस सोमवार को फिर से इकतीस फूल और जड़ लेके चले जाइए, फिर से इस उपाय को कीजिए। साइटिका का इशू हो, कमर दर्द कितना भी पुराना हो, या फिर स्लिप डिस्क की इशू चल रहे हो, सब समाप्त होगा। बस विश्वास रख के उपाय कीजिए। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्कार।